डाक को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। डाक को इंग्लिश में आप P O S T post या M A I L mail कह सकते हैं, पोस्ट या मेल। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि भारी बर्फबारी के कारण आज डाक देर से पहुंची, तो आप कह सकते हैं the post arrived late today due to the heavy snow. The post arrived late today due to the heavy snow. या अगर आप ये कहना चाहें कि डाक में उन्हें एक पैकेज मिला जिसमें उनके परिवार से एक उपहार था, तो आप कह सकते हैं he received a package in the mail containing a gift from his family. He received a package in the mail containing a gift from his family.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।